हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं आपके ENGLISH LITERATURE BOOK के चैप्टर a bad dream के सीन 2 के बारे में। सीन 1 हमारे चैनल पर पहले से ही उपलब्ध है। आप लोग DAV class 8 के प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हो। तो आइए अब शुरू करते हैं सेकंड सीन को। इस सीन में हम सब जो भी देखेंगे वो सब कुछ भी वास्तव नहीं है, ये बस एक सपना है। तो जब Mr Hill सो जाते हैं तो उन्हें अपने सपने में दरवाजे पर किसी के नॉक की आवाज़ आती है। Mr Hill दरवाजे की खटखटाहट को सुनकर उठ जाते हैं और Mr Hill आवाज़ लगाते हैं, वहाँ कौन है, अंदर आ जाओ। दो आदमी रूम के अंदर आते हैं, जिनमें से पहला था ब्रिग्स, उनके बैंक का असिस्टेंट मैनेजर, और दूसरा था विंटर, उनके बैंक का कैशियर। तो मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, गुड आफ्टरनून सर, हम आपको डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं, है ना? यहाँ पे सेंटेंस है, we are not disturbing you, are we? इस तरह के सेंटेंस को क्वेश्चन टैग कहा जाता है। यानी अगर सेंटेंस के फर्स्ट पार्ट में निगेटिव हो तो सेकेंड पार्ट हमें पॉजिटिव बनाना होता है। खैर, ये ग्रामर का पार्ट है और इसे हम बाद में डिस्कस करेंगे। आगे देखते हैं। तो ब्रिग्स की बातें सुनकर Mr Hill कहते हैं, ब्रिग्स और विंटर, क्यों, क्या हुआ? इनफैक्ट मैं तो सो रहा था, और ऐसा भी क्या इम्पोर्टेंट काम था जो तुम लोग अभी आ गए? तो ब्रिग्स कहते हैं, सर ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। तो Mr Hill कहते हैं, आई होप कोई ट्रबल ना हो, कोई परेशानी वाली बात ना हो, बैंक में कोई आग वाग तो नहीं ना लगी है? और इसके बाद Mr Hill अपने ही जोक पे हंसने लगते हैं, लेकिन ब्रिग्स और विंटर बिल्कुल भी नहीं हंसते, वे शांत रहते हैं। तो ब्रिग्स कहते हैं, नो सर, बैंक में कोई आग नहीं लगी है, सब कुछ ठीक है, लेकिन हमें आपसे मिलना था, हमें आपसे बात करनी थी। तो Mr Hill कहते हैं, आज, आज ही बात करनी है? आज तो संडे है, क्या तुम लोग वेट नहीं कर सकते? तुम मुझे कल भी बता सकते हो, कल आओ मेरे ऑफिस में, हम लोग वहीं बैठकर बातें करेंगे। तो मिस्टर विंटर कहते हैं, नहीं सर, हम लोग वेट नहीं कर सकते हैं, हमें आपसे आज ही बात करनी है। Mr Hill थोड़े कंफ्यूज होते हुए कहते हैं, मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। वेल, तुम दोनों बैठो। फिर मिस्टर ब्रिग्स और मिस्टर विंटर वहाँ बैठ जाते हैं। Mr Hill उनसे फिर पूछते हैं, अब बताओ क्या बात है? फिर मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, सर हम कैसे बात को शुरू करें हमें समझ नहीं आ रहा, ये हमारे लिए आसान नहीं हो पा रहा है। तो मिस्टर विंटर कहते हैं, ब्रिग्स क्या मैं बात करूं? हम में से किसी एक को तो बोलना ही होगा। तो मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, नहीं नहीं, ये तो मुझे ही करना होगा, मैं असिस्टेंट मैनेजर हूँ। ये कहकर मिस्टर ब्रिग्स Mr Hill से कहते हैं, वेल सर, हमें लगता है कि आपको resign दे देना चाहिए। ये सुनकर Mr Hill पूरी तरह शॉक हो जाते हैं और वो आश्चर्यचकित होकर कहते हैं, resign, बैंक को छोड़ना होगा, ये तुम क्या बकवास कर रहे हो, ये एक मजाक है ना ब्रिग्स? मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, नहीं, ये कोई जोक नहीं है। Mr Hill को ये सुनकर बहुत बड़ा सदमा लगा था। वो अपनी चेयर पर बैठते हुए कहते हैं, एक मिनट, आज संडे है, एक तो तुम लोग मेरे घर पर आकर मुझे डिस्टर्ब करते हो और फिर मुझसे कहते हो कि मुझे resign देना होगा। तो मिस्टर विंटर कहते हैं, we are very sorry sir, हमें मालूम है कि आज संडे है, लेकिन आपको ये बात बताना बहुत ज़रूरी था। इस पर Mr Hill गुस्साते हुए कहते हैं, लेकिन तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, मैं मैनेजर हूँ, तुम सिर्फ एक असिस्टेंट मैनेजर हो ब्रिग्स, और विंटर तुम तो सिर्फ एक कैशियर हो, तुम मुझसे इस तरह की बातें नहीं कर सकते। तो मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, सर ये सब हम सिर्फ बैंक के लिए कर रहे हैं। विंटर भी ब्रिग्स का सपोर्ट करते हुए कहते हैं, ये हमारे बैंक के लिए अच्छा होगा सर, हम पे भरोसा कीजिए। फिर Mr Hill अपने जगह से खड़े होते हुए कहते हैं, बस आज के लिए बहुत हो गया, तुम दोनों अपने घर जाओ, कल के लिए छुट्टी लो और रेस्ट करो। तो मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, हम बिल्कुल ठीक हैं सर, हमें छुट्टी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमें आपका आंसर आज ही चाहिए सर, क्या आप resign करेंगे? Mr Hill थोड़े झुंझलाते हुए कहते हैं, ये मेरे लिए एक बुरे सपने की तरह है, मैं क्यों resign करूं, बताओ मुझे, मैंने किया ही क्या है? तो मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, आप बैंक को अच्छी तरह से मैनेज नहीं करते हैं सर। अब Mr Hill बहुत गुस्से में थे और फिर वो अपने गुस्से में कहते हैं, ofcourse मैं बैंक को काफ़ी अच्छे से मैनेज कर रहा हूँ, हज़ारों लोग हमारे बैंक पे आते हैं, हज़ारों लोग हमारे बैंक को यूज़ करते हैं और ये बिज़नेस काफ़ी अच्छा चल रहा है। इस पर मिस्टर ब्रिग्स आर्गुमेंट करते हुए कहते हैं, ओह हमें पता है सर, लेकिन हम सब बहुत हार्ड वर्क करते हैं, लोग हमारे बैंक को यूज़ करते हैं क्योंकि हम सब बहुत मेहनत करते हैं।
मिस्टर विंटर ब्रिग्स की बातों को आगे कंटिन्यू करते हुए कहते हैं, और आप बैंक में लोगों के साथ नाइसली पेश नहीं आते हो। आप कस्टमर्स के साथ तो ठीक ठाक बात कर लेते हो, लेकिन आप हमारे लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं हो। आपको कोई भी पसंद नहीं करता है। तो Mr Hill कहते हैं, ओह, मुझे तो ये पता है कि लोग मुझे पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि उन लोगों को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और उन्हें ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो मिस्टर विंटर कहते हैं, सर हम सब तो हार्ड वर्क कर लेते हैं, लेकिन आप बिल्कुल भी हार्ड वर्क नहीं करते हो। तो Mr Hill कहते हैं, ऑफ कोर्स मैं करता हूँ। तो मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, ओह नो सर, आप ही देख लीजिए ना, आप सुबह में एक तो लेट आते हो और ऑफिस ख़त्म होने से पहले ही निकल जाते हो। आप लंच के लिए ही दो तीन घंटे ले लेते हो। हम तो अपना पूरा दिन बैंक में ही बिताते हैं, लेकिन आप वहाँ पे रहते ही नहीं हो। ये सब सुनकर Mr Hill कहते हैं, लेकिन मैं मैनेजर हूँ और ये मेरे जॉब का पार्ट है। मुझे इम्पोर्टेंट लोगों को देखना पड़ता है, मुझे उनके साथ लंच भी करना पड़ता है, ये हमारे बिजनेस के लिए अच्छा है। तो मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, ये अच्छी बात है सर, लेकिन आप खाने के बहुत ज़्यादा शौकीन हो। तो Mr Hill कहते हैं, मैं ये सब वो सब कुछ भी नहीं सुनूंगा। तो मिस्टर विंटर कहते हैं, लेकिन आपको सुनना होगा। तो Mr Hill कहते हैं, मैं हेड ऑफिस में तुम लोगों के खिलाफ कंप्लेंट करूंगा और तुम लोगों को resign देना होगा। तो मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, ये काम तो हम पहले ही कर चुके हैं सर। मिस्टर विंटर भी ब्रिग्स का सपोर्ट करते हुए कहते हैं, यस सर, हमने ये सारी बातें हेड ऑफिस में एक्सप्लेन कर दी है और वे भी हमसे सहमत हैं। अब Mr Hill चिल्लाते हुए कहते हैं, व्हाट, तुम लोगों ने हेड ऑफिस में मेरे खिलाफ कंप्लेंट की, वो भी मेरे पीठ पीछे? तो मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, ये हमें करना पड़ा सर, हम सिर्फ और सिर्फ बैंक के बारे में सोच रहे थे। फिर मिस्टर विंटर कहते हैं, और सारे लोग इस बात से अग्री हैं कि आपको resign करना चाहिए। तो Mr Hill कहते हैं, लेकिन वे मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, मैंने इस बैंक में तीस साल बिताए हैं। मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, बैंक के बारे में सोचिए सर, ये आपके बिना और भी ज़्यादा अच्छा प्लेस बनेगा। इस पर Mr Hill कहते हैं, लेकिन मैं क्या करूँगा, मैं अब एक यंग आदमी नहीं हूँ, मेरी एज हो चुकी है, अब मैं कैसे नया जॉब ढूंढूंगा? तो ये सुनकर मिस्टर विंटर कहते हैं, ओह, आप कुछ ना कुछ ढूंढ ही लोगे सर, किसी ऑफिस में कोई भी जॉब। मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, और आपके पास वक्त भी तो होगा ना सर, दो से तीन मंथ, इतने टाइम में तो आप अपने लिए नया जॉब ढूंढ ही लोगे।
अब Mr. Hill थोड़े दुखी होने लगे थे और वे कहते हैं, पता नहीं, मैं इस बारे में श्योर नहीं हूँ। फिर मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, लेकिन आपको तो ये प्रॉमिस करना होगा सर कि आप resign करोगे। तो Mr. Hill कहते हैं, जब हेड ऑफिस तुमसे अग्री है तो मैं ज़रूर resign करूँगा। मिस्टर विंटर कहते हैं, thank you sir. फिर मिस्टर ब्रिग्स कहते हैं, we are very sorry sir, पर हमें ऐसा करना पड़ रहा है। फिर मिस्टर ब्रिग्स Mr. Hill से पूछते हैं, आप कल ऑफिस आएंगे ना सर? Mr. Hill थोड़े से हिचकिचा जाते हैं। फिर वो कहते हैं, हाँ मैं ऑफिस आऊँगा। मिस्टर विंटर कहते हैं, पर प्लीज़ सर टाइम पे आ जाना। इसके बाद ब्रिग्स और विंटर Mr. Hill को गुड आफ्टरनून बोलकर चले जाते हैं। Mr. Hill वहीं अपनी चेयर में अपने सर पे हाथ रखकर बैठ जाते हैं। तो ये था Mr. Hill के बुरे सपने का पहला पार्ट। अगले पार्ट में हम देखेंगे कि Mr. Hill अपने सपने में और क्या बुरा देखते हैं। Wait for the next part. Thank you for watching.